नमस्ते दोस्तों, मैं SNEHA शुक्ला आपका स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Jara hatke SNEHA। दोस्तों, आज हम लोग soyachaap बनाने जा रहे हैं। या सोयाबीन का बना होता है, या बिल्कुल भी नॉनवेज रेसिपी नहीं है, या वेज रेसिपी है, तो इसे बनाते हैं, देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। Let's start. तो देख लेते हैं हमें इसके लिए क्या-क्या चाहिए। यहाँ पर मैंने soyachaap लिया है, चार मैंने soyachaap लिए हुए हैं जो कि ईज़िली मार्केट पे अवेलेबल होते हैं ग्रॉसरी स्टोर पर। यहाँ पर मैंने चार बड़े टमाटर लिए हुए हैं जिन्हें काट लिया है, और प्याज लिया हुआ है ढेर सारा। मैंने यहाँ पर लहसुन लिया हुआ है काफ़ी अच्छी मात्रा में, थोड़ा सा मैंने यहाँ पर अदरक और दो हरी मिर्च लिया हुआ है। कुछ मसाले ले रहे हैं जैसे हल्दी, धनिया, नमक, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर कुछ साबुत गरम मसाला लिया हुआ है, तेज़ पत्ता लिया है मैंने, एक बड़ी इलायची ली हुई है, दो से चार मैंने लौंग लिए हुए हैं, एक दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा लिया है और काली मिर्च के तीन चार दाने लिए हुए हैं। और मैंने हाफ टेबल स्पून कसूरी मेथी लिया हुआ है, दो टेबल स्पून बटर, दो टेबल स्पून मैंने दही लिया हुआ है। अभी मैं सारे soyachaap को स्टिक से बाहर निकाल ले रही हूँ, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और सारे soyachaap को राउंड पीसेस में मैं कट कर ले रही हूँ। देखिए बड़े ही आसानी से सॉफ्ट होता है तो बड़े आसानी से कट जाता है। अब एक पैन लेते हैं और उसमें तेल डालते हैं। इसे डीप फ्राई नहीं करना है, हल्का ही फ्राई करना है। और सारे मैं इसमें यहाँ पर soyachaap डाल रही हूँ और इसे लगभग पाँच मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे। इसे हल्का ब्राउन होने तक, हल्का गोल्डन होने तक ही फ्राई करना है। बाद में ये थोड़ा सा फूलने लगता है, इसकी लेयर के अंदर थोड़ा सा तेल जाता है, इस वजह से थोड़ा सा ये फूलने लगता है और भी पहले से ज़्यादा ये सॉफ्ट हो जाता है। इसे हम लाइट ब्राउन होने तक ही फ्राई करेंगे। ये देखिए मेरा फ्राई हो चुका है, अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ। इसी तेल के अंदर हम प्याज, अदरक और हरी मिर्च डालकर वो soyachaap हमने फ्राई करके निकाले थे। अब उसके अंदर दो टेबल स्पून दही, दो टेबल स्पून बटर और थोड़ा सा काली मिर्च ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि soyachaap के अंदर तक, हमारी लेयर तक ये मसाला जा सके।
हम इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रख देंगे। यहाँ हमारा ऑलमोस्ट ये थोड़ा सा सौटे हो चुका है प्याज, थोड़ा सा कलर चेंज कर दिया है। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक हम पकाएँगे ताकि ये अच्छे से हमारा कुक हो जाए। हर एक सब्ज़ी का अपना अलग फ्लेवर होता है, इसलिए सारी सब्जियों को अच्छे से पकाते हैं। मैंने इसे हमारा टमाटर और प्याज पककर तैयार हो गया है। अब हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालकर पीस लेंगे ताकि ये ग्रेवी के लिए एक स्मूथ पेस्ट बन जाए। ये देखिए हमारा ये बनकर तैयार हो गया है स्मूथ सा पेस्ट। अब हम एक फ्राई पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, उसमें तेज़ पत्ता और बाकी जो हमारे गरम मसाला थे सारे हम इसमें ऐड करते जाएँगे, धीरे धीरे करके सारे ऐड कर रहे हैं हम इसमें। इसके बाद थोड़ा सा सौटे करने के बाद हम इसमें जो पेस्ट तैयार किया है अनियन और टमाटर का, वो ऐड करेंगे और इसे लगभग दो से तीन मिनट तक हम अच्छे से पकाएँगे। इसमें मैं अब सारे मसाले ऐड करूँगी, हल्दी, धनिया, गरम मसाला पाउडर, ये सारी चीज़ें हम इसे ऐड करके इसे दो से तीन मिनट के लिए कुक होने देंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है हमारा कुक होने के बाद में, कितना सुंदर लग रहा है। अब हम इसमें जो मैंने soyachaap तैयार करके रखे थे पाँच मिनट के लिए, वो ऐड करूँगी। ये देखिए कितना अच्छा रंग आया है हमारा। और इसे थोड़ा सा पानी ऐड करके करीब मैंने यहाँ पर आधा ग्लास लिया हुआ है। आपको ग्रेवी अगर पतली रखनी है तो आप और पानी डाल सकते हैं। अब हम इसे ढक कर करीब दो से तीन मिनट तक इसे फिर से पकाएँगे ताकि soyachaap के अंदर सारी जो हमारी ग्रेवी है वो आसानी से जा सके, अंदर तक soyachaap की ग्रेवी जा सके। अब मेरा ये ऑलमोस्ट बनके तैयार हो गया है। अब इसमें सबसे लास्ट में गैस की फ्लेम ऑफ करने से पहले हम थोड़ा सा इसमें कसूरी मेथी ऐड कर रहे हैं। ये देखिए दोस्तों कितना सुंदर सा हमारा ये soyachaap बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है सो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you दोस्तों for support and watching my video.